Hi guys welcome back to Blush with Nikki कितना सारे? सो, आप लोगों को पता है कि अभी रिसेंटली नायका पे one of the biggest sale लगी थी which is pink Friday sale तो उससे मैंने थोड़ी सी शॉपिंग करी है। एक्चुअली uh, थोड़ी सी तो नहीं थोड़ी सी ज़्यादा ही कर ली है। तो वो शॉपिंग का मैंने सोचा है खोल बना देते हैं। अभी आप लोगों को दिखाऊँगी मैंने क्या क्या लिया है। एंड मैं जो प्राइसेस मेंशन करूँगी स्क्रीन पे वो सेल प्राइसेस थे जिस पे मुझे प्रोडक्ट्स मिले हैं। मेरे पास है haircare है मेकअप है एंड skincare भी है। कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो मैंने दोबारा लिए हैं मतलब कि मैंने रिपर्चेज किए हैं। समर न्यू जो मैं ट्राई आउट करूँगी पहली बार। uh, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलो होल स्टार्ट करते हैं। सो, इस सेल में ना क्या होता है कि ऑलमोस्ट uh, सब कुछ ना अप टू फिफ्टी परसेंट ऑफ होता है। काफ़ी अच्छे अच्छे डिस्काउंट मिलते हैं। मेरे पास नायका लग्जरी का बॉक्स तो एक ही है क्योंकि मैंने एक ही चीज़ मंगवाई थी। देन मेरे पास एक ये बॉक्स है नायका वाला बॉक्स गुम हो गया पता नहीं कहाँ गया। मैंने इसमें डाल लिया आधा सामान। And then this bigger box जिसमें ऑलमोस्ट सारा सामान है। So let start with the skin care firstly skin care में जो मैंने रिपर्चेज किए हैं that is my favourite from Plum Goodness. It's their niacinamide serum. Uh, niacinamide actually rice water uh, and niacinamide ten percent niacinamide serum. ये मेरा फेवरेट है। जब मेरा फेस फुल ऑफ एक्ने हो गया था ना उसके बाद विंटर आ गई थी तो विंटर सीजन में मैंने ये स्टार्ट करा। इसने काफ़ी फ़र्क पड़ गया था मेरे एक्ने मार्क्स पे काफ़ी फ़र्क पड़ गया था। देन ये ना थोड़ा सा ज़्यादा हाइड्रेटिंग है like for the oily skin little bit hydrating मतलब एक्स्ट्रा हाइड्रेटिंग जितना हाइड्रेशन ऑयली स्किन को चाहिए नहीं होता। तो ये ना विंटर में तो आप यूज़ करना if you have oily skin अगर समर सीजन में यूज़ करने के लिए आपको नायासिनामाइड सीरम चाहिए ना गो फॉर डॉट एंड की वन और ना अभी डॉट एंड की वाला ही मैं यूज़ कर रही थी उसकी दो बॉटल्स मैंने ख़त्म कर दी समर सीजन में। अभी विंटर आ गया तो मैंने ये ऑर्डर कर दिया and I already started using इसका टेक्सचर ना मिल्की सा टेक्सचर ऐसी। एंड now this works great for the uh, acne marks and uh, oily skin के लिए acne prone skin के लिए this is one of the best serum I have tried. और गाइस जैसे मैंने बताया कि ये सेल लगती है ना जो बिगेस्ट सेल्स में से एक है जो साल की नायका पे बिगेस्ट सेल आई थिंक दो लगती है। तो इस पे एक तो मुझे एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल गया। इट्स अ थर्टी एम एल हाँ इसका प्राइस सिक्स फोर्टी नाइन है बट मुझे फाइव हंड्रेड समथिंग का पड़ा इस पर एक तो मुझे अच्छा खासा डिस्काउंट मिल गया। उसके साथ ही मुझे एक ये किट भी फ्री मिली है। It's a mini trio kit and ये क्या है? हाँ इसमें तीन प्रोडक्ट होंगे और प्लम से ही है। ये किट मुझे फ्री मिली है। मुझे ना ट्रैवल किट्स काफ़ी अच्छी लगती है। इसमें एक है vanilla caramello body lotion then we have Plum body loving shower gel Hawaiian Rumba ये मैंने ट्राई करी हुई है। uh, ये बहुत अच्छी है। एक्चुअली मेरे पास ये uh, थी और मेरा भाई उठा के ले गया उसको भी काफ़ी अच्छी लगी इसकी फ्रेग्रेंस स्पेशली प्लम के जो बॉडी केयर रेंज के प्रोडक्ट्स है ना भाई उनकी फ्रेग्रेंस ना ओ माय गॉड इतनी हेवनली फ्रेग्रेंस होती है ना। देन ये चुटकू सा बॉडी मिस्ट है इसका मेरे पास बड़ा पड़ा है देन थोड़ा सा छोटा पड़ा है अब ये इतना छोटा उन्होंने ट्रेवल वाले में भेज दिया। इसका मेरे पास बड़े वाला है और इसकी भी मैंने ट्राई करी हुई ये मैं फर्स्ट टाइम ट्राई करूँगी इट्स अ बॉडी लोशन और फ्रेग्रेंस तो अच्छी लगने वाली है ही इनकी। देन मैंने ली है नो स्ट्रिप्स ये है सैनफ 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 I don't know how to pronounce it ऐसा ही कुछ ब्रांड है। मेरे पास पहले हिप हॉप स्किन केयर की थी नो स्ट्रिप्स थी, वो भी काफ़ी अच्छी है। देन मैंने सोचा कि इस बार ये ट्राई करते हैं। एक्चुअली ये उनसे सस्ती थी।
ज़ोर ज़ोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
तो मैंने सोचा ये ले लेते हैं। तो मैंने ये नो स्ट्रिप्स ली हैं। इसमें छः नो स्ट्रिप्स हैं। छः ही हैं शायद। हाँ छः नो स्ट्रिप्स हैं इसमें और ये मैंने खोला तो है ही नहीं अभी तक। एंड नो स्ट्रिप्स होती है ना ब्लैक हेड्स है ना, मेरे काफ़ी ब्लैक हेड्स होते रहते हैं, उनके लिए होती हैं। बट ना मैं आपको बता रही हूँ कि बहुत ज़्यादा नो स्ट्रिप्स वगैरह यूज़ नहीं करनी चाहिए बिकॉज़ ये ना आपकी जो ओपन पोर्स की अपीयरेंस होती है ना, उनको बहुत ज़्यादा लाइक बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर देती है। और स्किन के लिए हार्श होती है थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करनी चाहिए। एमरजेंसी है कहीं जाना तो आप नो स्ट्रिप्स वगैरह यूज़ करो। Then I have another skin care actually lip care product from the Nykaa luxury it's from Laneige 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 यार मेरे को ब्रांड्स के नाम मतलब ऐसे प्रोनाउंस करने में इतने सारे ब्रांड्स हो चुके हैं ना, नाम प्रोनाउंस करने। ओके लेनेज का है ये lip mask it's my second guys पहले मैंने ना एक ख़त्म कर दिया है इसका। It's a luxury brand box देख के पता चल गया होगा। तो मेरे पास ये खाली वाला भी यहीं पे पड़ा है सी मैंने बिल्कुल खाली कर दिया है। और इसको ना, ये मेरा एक साल निकाल गया guys can you believe it it's eight gram eight gram और ये एट ग्राम का मेरा एक साल एक साल पूरा तो नहीं लाइक एट नाइन मंथ्स तो निकाल गया because lip sleeping mask है तो मैं इसको रात में ही यूज़ करा है मैंने। तो पूरा दिन यूज़ करती ना, दिन में भी रात में जल्दी खत्म हो जाता है, लेकिन मैंने इसको रात में ही यूज़ करा है and this is so good थोड़ा सा प्राइस ही लगेगा आपको, पहले जब मैंने ये लिया था ना, उस टाइम पे ना फाइव हंड्रेड का था, इसका जो एमआरपी था। अभी मैंने लिया इसका एमआरपी सिक्स हंड्रेड है गेस इस वाले का, छोटे वाले का सिक्स हंड्रेड है एमआरपी रुको। और मुझे डिस्काउंट में मिला है थोड़े बहुत ज़्यादा डिस्काउंट नहीं मिला, थोड़ा बहुत ही मिला है, पचास साठ रुपए का डिस्काउंट मिला है। बट मुझे लेना तो था ही, ज़रूरी था यार as I told this is so good ये ना लिप्स को मैंने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया यूज़ करना। ये लिप्स को इतने अच्छे से हील कर देता है ना, मैं कंटेंट क्रिएटर हूँ समटाइम ऐसा होता है ना कि एक, एक बार में लाइक मैंने अभी शूट करा तो मुझे चार लिपस्टिक एक साथ लगानी है, लगाओ निकालो लगाओ निकालो तो लिप्स एकदम ना रफ हो जाते हैं। ड्राई हो जाते हैं और विंटर सीजन में भी मेरे को ऐसे लिप्स फटने लग जाते हैं। तो ये ना बहुत जल्दी हील कर देता है। ऐसे लिपस्टिक लगाती हूँ उससे जो लिप्स को प्रॉब्लम होती है ना वो तो एक रात में ही सुबह उठ के सब सही हो जाता है। एंड वैसे लिप्स वगैरह ड्राई होते हैं, कुछ भी होता है ना, ये ट्राई करके देखो। You gonna definitely love this ये मेरे पास इसमें भी वेरिएंट आते हैं, मेरे पास है ये बेरी वेरिएंट है। मुझे यही अच्छा लगता है, पहले भी मेरे पास यही था, यही अच्छा लगता है तो मैंने यही वाला मंगवाया है। एंड मुझे ना फ़ायदा भी हो गया। मैं ना सोच रही थी इनके ना कुछ और प्रोडक्ट्स भी ट्राई करके देखूं, पर मैंने लिए नहीं बिकॉज़ यार बहुत महंगे हैं, ऐसे ट्राई आउट के लिए मैं कैसे लूँ मतलब। तो मैंने तो नहीं लिए, बट उन्होंने मुझे फ्री साथ में इस मास्क के सेल चल रही थी तो सेल में कुछ ना कुछ फ्री दे देते हैं, तो इस मास्क के साथ मुझे मिला है वाटर स्लीपिंग मास्क, जो मुझे कब से ट्राई करना था, तो ये उन्होंने फ्री दिया है। अभी मैं ट्राई करके देखूंगी, मुझे अच्छा लगा तो I will go for the bigger one. Then I have then I have Water Bank blue hyaluronic eye cream.
देन है water bank blue hyaluronic cream normal face cream for combination to oily skin and this one is for normal to dry skin and एक चीज़ और है हमारे पास, ये है radiance C cream I think vitamin C cream होगी। तो ये मेरे को छोटे छोटे पाउच मिले हैं ट्राई आउट करने के लिए तो I would love to try them हो गया ना फ़ायदा सेल में। गाइज़ अभी भी उनकी शायद कोई सेल वापस से स्टार्ट हो चुकी है। उतने बड़े वाली सेल तो नहीं है, पर सेल स्टार्ट हो चुकी है, उसमें भी शायद वो अप टू कुछ ब्रांड्स पे up to fifty percent off दे रहे हैं। बाकी मैं लिंक्स दे दूँगी आपको, आप जाके चेकआउट कर लेना, आपको जो भी लेना हो देख लेना कैसा कितना डिस्काउंट मिल रहा है। ओके, सो अभी आते हैं हम मेकअप पे। मैंने कुछ नए प्रोडक्ट्स लिए हैं ट्राई आउट के लिए सारे ही नए लिए हैं कुछ भी रिपर्चेज नहीं किया मैंने मेकअप वाला तो बिकॉज़ मेकअप तो यार नए नए ट्राई आउट करते रहना चाहिए। मेरे पास जो अफोर्डेबल है फर्स्टली अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स मैंने लिए हैं वो है ये है इनसाइट कॉस्मेटिक का मेटालिक ग्लिटर आई शेडो मेरे पास ना उनके ना क्या नाम है स्विस ब्यूटी के आई शेडो हैं ये लिक्विड आई शेडो ऐसे इतने अच्छे हैं इतने प्यारे लगते हैं तो मैंने सोचा इस बार इनसाइट का ट्राई करते हैं। ये कुछ ऐसा है। और ये ना काफ़ी इनसाइड के सारे प्रोडक्ट्स ही काफ़ी अफोर्डेबल हैं एंड उनके कुछ प्रोडक्ट्स बहुत ही अच्छे हैं। ओके हाथ पे तो अच्छा लग रहा है पर ये बहुत ज़्यादा वाटरी सा है। बाकी आईज पे लगाने के बाद ही पता चल, चलेगा ये कैसा है। सी दिख रही है? इतनी कुछ दिख नहीं रही है कितनी मतलब इसकी जो चमक सी है इतनी कुछ नहीं दिख रही है। आई होप ये आईज पे थोड़ा दिखे बट ट्राई करके देखेंगे कैसा है। Then we have another product from Insight Cosmetic जो कि मैंने ऑलरेडी ट्राई कर लिया है। उसकी एक शॉर्ट वीडियो मैं डाल दूँगी instagram पे। अगर आप लोगों ने मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो अभी जाके फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। It's their matte lip serum, कुछ ऐसी पैकेजिंग है। I like the packaging. Matte lip serum, मतलब लिप सीरम है बट मैट है, तो मैंने सोचा कि देखना चाहिए इसका फॉर्मूला कैसा होगा। मतलब लिप सीरम भी है, मतलब हाइड्रेटिंग तो होगा ही, लिप सीरम है और मैट भी है, तो इसलिए मैंने ये ट्राई आउट करने के लिए लिया था। अब इसका रिव्यू देखना है तो आपको इंस्टा पे जल्दी देखने का मिल जाएगा, इंस्टा पे फॉलो कर लेना जाके मुझे। आ, इसका शेड, अच्छा मैं शेड तो दिखाई दूँ ना आप लोग, नहीं पर आप शेड भी वहीं पे जाके affordable रेंज में एक और अच्छा ब्रांड आता है दैट इज़ स्विस ब्यूटी.
Then देखना।
उसका भी एक प्रोडक्ट है, उनका ये न्यू लॉन्च था। I am a blush hoarder, tint hoarder. जितनी भी मेरे पास लाइक अच्छी अच्छी ब्लश होती है ना, जो मुझे अच्छी लगती है, मैं सारी ब्लशेज ले लेती हूँ। ब्लशेज नहीं लगाती, हालांकि मेकअप नहीं करती इतना, मेकअप के बिना मैं टिंट्स वगैरह लगाती हूँ, मुझे अच्छी लगती हैं ब्लशेज। तो अभी मैंने ली है ये स्विस ब्यूटी की चीकी टप ब्लश। और इसका नाम पता है क्या है, इसमें लूमी मैट मैट फिनिश लिखा हुआ है, मतलब ये ना शिमरी शाइनी भी होगी और मैट भी होगी। तो मुझे भी इसका फॉर्मूला देखना था, मैं काफ़ी एक्साइटेड थी, तो मैंने ये शेड लिया है। कौन सा शेड लिया है इसमें मैंने, ये कोरल ही है, mood lifter coral, thank God coral shade लिया मैंने।
ओके दिस तो ये इसकी पैकेजिंग कुछ ऐसी है। ये इनकी नई रेंज लॉन्च हुई है ना, उनमें से है और पैकेजिंग तो अच्छी लग रही है मुझे और इसका शेड भी ओ my god look at this दिख रहा है? चमकीली चमकीली, रुको। सी कितनी शाइनी है ये। ये एक्चुअली में डबल शेड दे रही है कोरल और गोल्डन सा। I like it मैं डेफिनेटली इसको यूज़ करूँगी और इसकी वीडियो भी डालूँगी। Then we have a highlighter मैंने नायका के प्रोडक्ट्स जो नायका का खुद का ब्रांड है ना, ये नायका के मेकअप से ही मैंने लिया नायका का। ये स्ट्रोब एंड ग्लो हाईलाइटर काफ़ी सुना है इसके बारे में कि काफ़ी अच्छा है और ये भी मुझे अच्छे डिस्काउंट पे मिल गया था। इसमें मैंने शेड लिया है। अच्छा आप देख ही लो, ये वाला शेड लिया मैंने। Let's see है कैसा। मैंने कुछ भी सोच करके दो तीन चीज़ें देखी थी, अभी सोच करके देखा नहीं था ये तो। के ओ यार ये काफ़ी मतलब अच्छा लग रहा है, नेचुरल सी फिनिश लग रही है इसकी। एंड गाइज अब मैं बताती हूँ मेरे साथ क्या हुआ। मैंने ना एक और हाईलाइटर मंगवाया था, that is from Forever fifty two, और ना वो हाईलाइटर ना बाहर से एकदम अच्छा के लिए ना मैं बहुत एक्साइटेड थी because that is my first Forever fifty two product.
एंड उसका आया था।
तो मैंने उसको खोला तो अंदर से बिल्कुल टूटा हुआ, लाइक उसके कचरा ही हुआ पड़ा था। मैं यहाँ पे फोटो डालती हूँ, देखो कुछ ऐसा आया था। एंड वो मैंने रिटर्न कर दिया एंड अभी रिटर्न करके वापस दूसरा आना था वैसा ही मेरे पास, जो कि अभी तक तो आया नहीं है रिटर्न। तो उन्होंने पिकअप तो मेरे से जिस दिन मैंने रिटर्न डाला था ना उसके नेक्स्ट दिन ही आके ले गए थे, बट मेरे पास वापस से अभी तक आया नहीं है और पता नहीं कहाँ है, आएगा कब आएगा कैसे आएगा मुझे नहीं पता। सेल भी खत्म हो चुकी है। Then I have a makeup fixer. Actually ये मेकअप फिक्सर मेरा हुआ है फालतू का खर्चा, बिकॉज ये मेरा मेरे पास ना मेकअप फिक्सर ऑलरेडी था। देन मेरे साथ क्या हुआ, ये मेरा मेकअप फिक्सर गुम हो गया। मतलब मेरी ना अभी अभी करंटली थोड़े दिन पहले ना मेकअप बुकिंग थी एक, मतलब I am a professional makeup artist also, अगर आप लोगों को नहीं पता तो अच्छा मैं उसका भी प्रमोशन कर देती हूँ। अभी वेडिंग सीजन चल रहा है तो you can contact me guys, Instagram ID पे कर सकते हो एंड uh, जिनके पास व्हाट्सएप नंबर है वो तो कर ही सकते हो। तो वहाँ पे मैं गई ना तो I don't know वहाँ पे गिर गया कहाँ गिर गया, मेरा मेकअप फिक्सर मिला ही नहीं मुझे उसके बाद। This is from Maybelline Fit Me matte plus poreless makeup fixer. एक ये है, एक मैं मैक का यूज़ करती हूँ। और ये मेकअप फिक्सर गाइस इतना अच्छा है ना, like specially for the oily combination skin and सारी स्किन के लिए अच्छा है वैसे तो। ये मैट कर देता है आपके लुक को और काफ़ी मतलब लॉन्ग लास्टिंग बना देता है मेकअप को भी। Then I have some more things from Maybelline Fit Me range जो कि मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। I know अब ये चीज़ ये पुराने हो चुके हैं, this is not new launch, but ना मुझे मैंने नहीं ट्राई करा ना तो मैंने <laughs> ट्राई करने हैं तो मैंने मंगवाए हैं मेबलिन के। ये है instant age rewind eraser concealer.
इसकी इतनी हाइप है, मैंने इतने रिजल्ट्स अच्छे सुने हैं तो मेरे पास ये दो शेड में है, मैंने लिए हैं। एक तो मेरा ही शेड है, एक थोड़ा सा डार्क शेड लिया। एक्चुअली ये भी मैंने अपनी वैनिटी के लिए लिए हैं। एक वैनिटी के लिए लिया है, एक मैंने खुद के लिए लिया है, बट यूज़ हो जाएगा। सी ये कुछ ऐसा आता है और यहाँ पे बंद है, ऐसे ऐसे करके खुलता है और इसका रिव्यू ये कैसा सच में काम करता है वो भी आपको इंस्टा पे मिल जाएगा। मैं ट्राई करूँगी खुद पे। देन मैंने लिया है मेबलिन फिटमी का एक और कंसीलर जो कि नॉर्मल वाला कंसीलर है और वो मैंने लिया है सबसे डार्क शेड में। This is also for my vanity और मेबलिन के प्रोडक्ट्स गाइस काफ़ी अच्छे हैं। स्पेशली uh, इनकी जो फिटमी रेंज है काफ़ी अच्छी है। uh, आप लोग चेकआउट करना इनका पाउडर आता है जैसे फिक्सर भी अच्छा है ये कंसीलर भी अच्छा है। मैंने इनकी हाइप तो बहुत सुनी है मैंने ट्राई नहीं किया। ट्राई करूँगी तो पता लगेगा।
Then we
Have another makeup products from a very good brand this is Pac P A C it's their banana powder मैंने मिनी वाला लिया है मैंने सोचा ट्राई करते हैं पहले। और again this is for my vanity मेरे पास तो बहुत पाउडर्स पड़े हैं। This is for my vanity और ये इतनी सी है देखो। कितना है ये? कितने ग्राम है ये? It's just two gram guys और ये इतनी सी आई है। First of all I love the packaging इतनी सी आई है और टू ग्राम है इसमें बट ये काफ़ी अच्छा है। इसके भी रिजल्ट्स मैंने काफ़ी अच्छे सुने, देखो इतना सा है बीच में। ये भी मैंने क्लाइंट्स के लिए लिया है, पहले ट्राई करूँगी अच्छा लगा तो मैं इसका बड़े वाला मंगवा I have hair care products जो मेरे पास दो ही हैं।
then लूँगी।
फ़र्स्ट आई हैव एक तो यार पैकेजिंग देखना कैसे कितनी कितनी टेप लगाई हुई है बट ठीक है, अपनी तरफ़ से उन्होंने सेफ्टी के लिए भेजी है। दिस लॉरियल का serum L'Oreal extra ordinary oil ये गाइस बहुत ही अच्छा है। मुझे नहीं पता ये कित कौन से कितनी मतलब मैंने ये रिपर्चेज किया है सेकंड थर्ड बॉटल कौन सी मैं और मेरा भाई ये यूज़ करते हैं। This is like so good आपको हीट स्टाइलिंग करनी है उसके लिए भी बहुत अच्छा है। आपको professionally as a makeup artist vanity में रखना है उसके लिए भी अच्छा है। खुद पे यूज़ करना है उसके लिए भी अच्छा है। ये फ्रीजी हेयर्स को एकदम एंटी फ्रीज कर देता है एंड हेयर्स को मतलब नॉरिशिंग भी कर देता है शाइनी कर देता है। काफ़ी अच्छा है टोटली ये। ओके गाइज़ मैं भूल गई। एक और प्रोडक्ट है मेरे पास haircare दूसरे वाला बाद में दिखाऊँगी। मैंने ये भी लिया था। We have this from Insight Cosmetic ये है मेकअप ब्रश क्लीनर कुछ ऐसा है, इससे ना ऐसे ब्रश मतलब अपने रख के ना लाइक हम मेकअप करते हैं ना तो देन ऐसे ऐसे करके क्लीन कर सकते हैं। और ये मुझे काफ़ी सस्ता मिला है। मैंने सोचा ट्राई करके देखते हैं कैसा है। बाकी मुझे लगता नहीं है काम का होगा। We have another hair care product from Minimalist Minimalist काफ़ी अच्छा skin care hair care brand है, आप लोगों को पता होगा। दी ऑर्डिनरी एंड मिनिमलिस्ट दोनों ही अच्छे ब्रांड है। एंड मिनिमलिस्ट इंडिया का है ऑर्डिनरी इंटरनेशनल ब्रांड है और मिनिमलिस्ट ऐसा कहा जाता है कि ऑर्डिनरी का कॉपी तो ये है उनका Malic bond repair complex zero five percent hair serum serum pore something like कुछ भी लिखा हुआ है इसमें with amino acid argan oil squalane repairs and protect hair bonds इसकी इतनी हाइप थी ना, मैंने इतना सुना इसका नाम, जिसको देखो वो यूज़ कर रहे जितने भी इन्फ्लुएंसर है, सब लोग सजेस्ट कर रहे थे। एंड मेरे बालों की हालत वैसे भी ख़राब हुई पड़ी है और मुझे लेंथ छोटी नहीं करनी तो मैंने सोचा बालों की हालत ही थोड़ी सही कर ली जाए तो मैंने ये मंगवाया है। मैंने ट्राई नहीं किया एक बार भी अभी तक।
ये इतनी बोतल मिली है मुझे। इसका M R P four nine nine है और ये मुझे शायद ज़्यादा डिस्काउंट नहीं मिला, पर कुछ तो डिस्काउंट मिला था और ये फोर नाइन नाइन है फिफ्टी एम एल है। एंड दिस एक ये हमारे हेयर को रिपेयर कर देता है लाइक जो आ, जैसे ड्राई डल डैमेज हुए पड़े हैं ना तो वो सही हो जाएँगे एंड शाइन वापस ले आएगा हेयर की। देखते हैं। काम किया तो मैं डेफिनेटली इसका रिव्यू ये था Nykaa pink Friday sale haul. Comment down आपको इनमें से क्या अच्छा लगा और आपने क्या ट्राई किया हुआ है और करना चाहते हो। एंड ऑल्सो गाइज़ आप मुझे रिकमेंडेशंस भी दे सकते हो, आप कैसे वीडियोस देखना चाहते हो कमेंट बॉक्स में। And do like this video या don't forget to subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।